हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग फ़फ़ली अच्छे होंगे और अच्छे अच्छे काम हो वे दिश्त होंगे मैं आपका होस्ट और दोस्त मौहमद अमाईशाहिद आपका वैलकम करता हूँ आपके अपने चैनल में जिसका नाम है बौट्टनिक हैवन आज हम बात करने बहुत खुबसोरा से साइक्विलेंट प्लाइट के बारे में जो बहुत हाइड़ी प्लाइट है बिगनर्स प्लाइट भी जिसको कहते हैं जिसका नाम है सैंसिवेरिया मुदर लॉस टंग भी बोलते हैं कहीं लिए उन्याट से में चेयर दोब स्प्लाइट खील ऑुंस यह करूआ तो चली शुरू करते हैं अपनों विडियों सबस्ए पहले में व एर यची की बात करते हैं इसमें बहुत सारी विराइटी आती है एक मिकांती आप सकते हैं लॉंग लिज वाइगेटी वएLS इसमें वेटिआ भी इस में नौन वेड़िएड दॉप में चाहँगा भार्टी की ड़िडियु मेरे वेडियों में आगे बढ़ने से पहले मैं आप से प्रीक्वेस्त करना चाहँगा अब श्रीटिप लगक प्लीज लाईक शेरो कमेट शरूर करें और अपना valuable feedback जरूर दें ताकि आगे आने वाजी वीडियो हम आपके लिए और बहतर बना सकें इसकी propagation की बात करें तो इसकी propagation बहुत ज़ी है आप इसकी एक लीव कहीं से भी लिया है अगर आपको इसकी आप एक लीव कट कर ले और उसको चाहें तो आप पूरी ही मीटे में लगा सकते हैं मतलब सिंगल ऐसी या पिर आक अचछा हैं तो इसकी आप एक लीव के 3 तो 4 पीसिस करके भी झाहिए, लेकिन ध्यान रहे मिट्री ओपर रहना चाहिए और नीचे वाला से उन्सत्राइब देखियक दकना चाहिए कहा झिसाल की बाव्ट कहश कांड़ जाना चाहि दो उसके इसमें भी आपको आप देख सकते हैं ग्रोथ आ चुकिया शायद आपको दिख जाए बहुत छोट इसी अभी ग्रोथ स्टार्ट हुई है एक कटिंग और है वह भी मापको दिखाता हुआ देखिए एक कटिंग यह है यह भी मैंने पूरी लीफ लगा लिए ती इसमें भी आप देख सकते हैं ग्रोथ आ चुकी है साइड में छोटी सी एक स्टैम निकल दी है तो इसकी कटिंग लगाना बहुत असान है और इसको आप डिवाइट करके भी प्रोपोगेट कर सकते हैं टेएं टेएं अपने ऑफसेट निकालते हैता इसके आप साइट में साइट में इसमें इस टैम निकलनी शुरू हो जाएंगी उनको आप डिवाइट करके दूसरे पॉट में लगा जाएं तो आपका एक नूई बन जाएगा इसकी वाटिंग को ने कि बात करें तो यह जौ वीक में एक बाब वौर्ट्रिन में नहीं ऊक्ति करें और एक वादिक पन्हें होने के मरनने कुछ इसके roots में fungus लग जाता है और plant मर जाता है इसलिए आप गर चाहते हैं आपका plant जादर time चले तो कि इसमें watering करें कि इसकी location के बात करें तो इसको ऐसी location provide करें जहां इसको full day indirect sunlight मिले तो वैसे तो आप अगर full day direct sunlight अगर आप इसको बिल्कुल ही जीरो रहें अगर आप इसको बिल्कुल ही अंदर रखेंगे लो लाइट में तो प्लाइट को तो ज्यादा कुछ फग नी पड़ेगा लेकिन ग्रोथ रुख जाएगी आप देखेंगे इसमें नीज नी आएंगी धीरे धीरे करते करते आपका लाइटा युझा सथ लग ब्लाइट फुर लीज चैप्तेटा रिखी अच्छ एक्ट कर रहें वी जल्क भू में आपको बाक्ति जगाइगा अपका प्र नियुक्त को बनास करें विल्क। बाई!